नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे कि ये प्लेंजर आपका मोबिल में डीजल क्यों उतारता है आखिर आप प्लेंजर नया डाल देते हैं सब कुछ करते हैं फिर भी मोबिल में डीजल क्यों बढ़ जाता है बार बार इसकी सता जानकारी हम आपको आद देंगे ये क्या क करने से सही होता है और एक किस कमी से होता है तो पूरी जानकारिया आपको देंगे दोस्तों पहले तो आप से कहना चाहेंगे कि हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रू कर दें दोस्तों मैंने यह पंप को बाड़ी से खोल लिया है इसमें दोस्तों कोई टी होती नहीं इसलिए इसको हम उपर करके खोल देंगे इसके बाद में पाइप को उपर ही बांदेंगे क्योंकि नीचा रहेगा तो डीजल बाहर निकलने लगेगा अब यह पंप है पंप में एक छेद होता है उसमें लाग लगा कर और कोई भी तीली डाल कर लाग को निकाला जाता है हम आपको दिखा रहे हैं आप वीडियो पर बने रहे हम पूरी जानकरी देंगे कि क्यों उतारता है और कैसे रुकेगा उतार ना यह लाग लगा होता है इसको पेजकर से निकाला जाता है अब इसका हम राकर खोलेंगे कि अब देखा है कि अग्षाइब करें दोस्तों हम बिंजों खोर लेंगे टाप वाला डिलिवरी वाल इसी के नीचे होती है यह डिलिवरी वाल हम निकाल लें आपको दिखा रहे हैं यह यह दोस्तों डिलिवरी वाल यह डिलिवरी वाल का पूरा सेट है यह पेलेंजर है यह पेलेंजर का सेट हम आपको दिखा रहे हैं इस राड पर निकिल होती है वही निकिल काम करती है यह दोस्तों सीट यह पंप की कड़ जाती है फिर लंजर डीजल उतागा शुरू कर देता दोस्तों कि ये बहुत बारीग जानकार रहे हम आपको बता रही है यह सीट कड़ जाती है फिर अब दोस्तों इसको हम सुल्यूशन बता रहे हैं आपको ये प्लेंजर की सीट है इस पर इस पर बारीक वाला धागा लपेटा जाता है जिसको पेचक बोला जाता है जिससे कपड़े की सिलाई होती है इसको कम से कम आपको हम बता रहे हैं 20 से 25 राउंड इस पर लपेटा जाता है ओधु स्थों पंप की सीड ऊपर डिपेंड करता है कितनी खटी है इसको सीट में डालेंगे और प्लेंजर में एक छेद होता है उसकी भी सीट होती उसी में जाकर वह बैठता ही हमेशा अब ध्यान रखिए यह अब हम प्लेंजर के उपर डेबरी वाल डाल लेंगे कहीं कहीं लोग इसको कम रख भी कहते हैं यह बिंजर हम इसको टाइट कर देंगे कि इसको फूल टाइट कर देंगे फिर नीचे का सिस्टम बानेगे आङब आज अ ऐसे है अ आज़ियो अ अब दूस्तों हम बाड़ी में डालेंगे राकर ये राकर डाल दिये हम इसने अब दूस्तों ये भी हम बता है राकर में और जो इसमें गड़ारी डाली जाती दोनों का भी एक टाइमिंग होती है अगर वो टामिंग इधर अधर हो जाएगी तो या फिर स्टार्ड नहीं होगा या फिर बंद नहीं होगा इंजन कि ये देख कर टाइमिंग डाली जाती है जैसे दोस्तों के ये देखे हम आपको दिखा रहे हैं ये टाइमिंग है इसकी और इसी परकार हम आपको दिखाने कोशिश कर रहे हैं इसमें भी टाइमिंग बनी हुई है प्रेंजर भी सीधी दिशा में डाला जाता है अगर सीधी दिशा में नहीं पड़ेगा तो फिर पंप उल्टा काम करेगा बंद करोगे तो चलेगा और चलाओगे तो बंद हो जाएगा इसलिए प्लेंजर का साइड देखकर ही डालना चाहिए यह प्लेंजर लाग है यह इंटर्नल टाप है अब इसको दाप के सीमें हम कोई भी चीज लगा देंगे इसके बाद में हम में लाक लगाएंगे यह दो सेप्टी लाक लगा होता है इसमें हाड तार का बना होता है हलका पुष करके इसको हम निकाल देंगे अब इसमें हम डीजल लेकर इसको पहले चेक कर लेंगे यह काम सही कर रहा है नहीं कर रहा है अगर बांद कर चला देंगे अगर उल्टा बंद जाएगा तो फिर इंजन बंद नहीं होगा या फिर्ट नहीं होगा इसको बाहरी चेक करने अधि रहा है इस दो से इंजन पर बांद कर देख रहा है अधिर ऑब देख सकते बंद करने पर बंद हो रहा है खोलने पर डीजल आ रहा है इसलिए पंप यह सही है दोस्तों अब इसमें बिल्कुल भी दीजल जो मुद्धिन करता है वो बिल्कुल 100% की बंद हो जाएगा अगर आपके इंजिन में दिक्कत है तो आपके करके देखे जिए 100% की बंद होगा अगर नहीं होगा तो आप कमें अगर नाजन जान चल रहा है तो पहले स्टार्ट करने से पहले हलका मिला लेंगे उसको सेटिंग पर ले आएंगे कि उसके एक आवाज आती है जब क्लियर हो जाता है वह आप लोग जानते होंगी अब हम इसको स्टार्ट करेंगे क्लिश स्टार्ट करेंगे